सुर्विन चावला ने कास्टिंग काउच पर किया बड़ा खुलासा बॉलिवूड पंजाबी और हिंदी वेब सीरीज में अपनी अदाकारी का जल्वा बिखेर चुकी अदाकारा सुर्विन चावला ने हाल ही में कास्टिंग काउच को लेकर बड़ा खुलासा किया है और उन्होंने बताया कि ये 21 सदी के भारत में मौजूद है फिल्म में दुनिया को भारतिय समाथ से काफी आगे माना जाता है और इसके बारे में ये धार्णा है कि यहां काम करने वाले लोगों की समझ आम लोगों से ज्यादा बहतर होती है लेकिन सुर्विन चावला ने अपने खुलासे से बता दिया कि फिल्म इंडिस्ट्री में भी ऐसे लोग मौजुद है जो महिलाओ को एक वस्तों से ज्यादा कुछ नहीं समझते सुर्विन ने एक इंडिस्ट्री में बताया कि जब मैंने साउथ में काम करना शुरू किया तो मुझे तीन बार ऐसी चीजों का सामना करना पड़ा ये उसी समय की बात है जब मैं टीवी से फिल्मों में जाने की कोशिश कर रही थी एक डारेक्टर ने मुझसे कहा कि हमारे बीच में भाषा एक दिवार है लेकिन मैं आपके शरीर के हर हिस्से की बारे में जानना चाहता हूँ सुर्विन चावला ने बात को आगे बढ़ाते हुए कहा कि एक बार तो नैशनल फिल्म अवार्ड विजेता डिरेक्टर ने ऐसी हरकत की थी हम लोगों ने एक फिल्म के लिए लोकेशन्स की रेकी की थी और कुछ लुक टेस्ट किये थे उस डिरेक्टर ने अपने असिस्टंट के माधियम से कहलवाया कि मैम हम लोगों का साथ काफी लंबा रहा है और मुझे उम्मीद है कि आगे भी ये साथ बना रहेगा पहले तो मुझे समझ नहीं आया कि वो क्या कह रहा है लेकिन उसके बाद मैंने उसे धंग से बोचा तो उसने मुझे बताया कि अगर डिरेक्टर को लगता है कि मुझे में टैलेंट है तो ही वो मुझे फिल्म में लेगा मैंने अपने आत्मसम्मान के साथ समझाता करने से इंकार कर दिया और फिर वो फिल्म मेरे हाथ से निकल गई